भारत में ये वाली जो पध्धती है इसको थोड़ा सा मोडिफाई करके राज्यसभा में लागू किया गया है कहां राज्यसभा में राज्यसभा अर्था विधाईका का दूसरा सदन संसद भवन का संसद का दूसरा सदन जिसे हम house of estates या upper house भी कहते हैं उसके 250 सदस्य होते हैं और 250 में 238 चुनाओं से आते हैं बाकी 12 को नामजद किया जाता है राश्टपति के द्वारा तो ये 238 लोग जो राजसभा में आते हैं वे फर्स पास्ट पोस्ट प्रणाली से नहीं आते राजसभा के सदस्य समान उपातिक प्रतिन दित्व पध्धति से आते हैं यद्यपी इसमें भी थोड़ा सा बदलाव है जो हमने पढ़ा है उसकी तुलना में और इसलिए भारत में अपनाई गई इस पध्धति को हम तीसरी चुनावी प्रक्रिया कह सकते हैं समान उपातिक प्रतिन दित्व के ताहत पहली तो हो गई एकल दूसरी हो गई समान उपातिक और तीसरी है राजसभा के चुनाव में किस तरह की प्रक्रिया अपनाई गई भारतिय संसत प्रणाली में राजसभा की भूमे का बेहद ही महतुपून है ऐसे तो राजसभा सदस्य का कार्यकाल छे साल का होता है लेकिन इसके एक तिहाई सदस्य हर दो साल में सेवा निवरित हो जाते हैं इन सीटों को भरने के लिए दूई वार्षिक चुनाव कराय जाते हैं हमारे सम्विधान में इसका प्राथान अनुच्छे तक 83-1 में किया गया है इसी के तहट अधिसूचना जारी होने के साथ ही राजसभा की बचपन सीटों के लिए दूई वार्षिक चुनाव की प्रक जेसा कि हमारे सम्मिधान में प्राविधान है कि जो राज सभा मेंबर्स हैं, वो हर दो साल में वन थर्ड रेटायर होंगे, लेकिन वो प्रक्रिया जो है थोड़ी डिस्टर्ब हो गई है, क्योंकि बीच-बीच में जहां भी प्रसेडेंट रूल अगर किसी स्टेट में हो गया, तो वहां पर अगर कोई वेकंसी उस स्टेट इसलिए अभी बच्पन होने हैं, लेकिन जहां तक मेरे पास सूचना है, इस साल 73 सीटों के लिए चुनाओ होगा इस साल के भीतर अपने नाम के अनुरूप ही राजिय सभा, राजियों की परिशद है, यानि राजिय सभा के सदस्य, राजियों और संग राजिय क्षेत्रों के लोगों का प्रतिनिधित्व करते हैं राजिय सभा अप्रतिक्ष रूप से जनता का प्रतिनिधित्व करती है, क्योंकि उसका गठन, संग, राजियों और संग राजिय क्षेत्रों के अनेक अंगों के रूप में होता है समविधान के अनुचेद 84 के मताबिक राजिय सभा के सदस्यों का निर्वाचन, राजिय विधान सभाओं के निर्वाचित सदस्य अनुपातित पद्धती के अनुसार एकल संक्रमणियं मत द्वारा करते हैं इसका मकसद अलप संक्यक समुदायों और दलों के लिए प्रित निद्धत्व की विवस्था करना है यह विशेश प्रक्रिया जो है निद्धादित की गई है अपने आर्टिकल 80 में इसके विशे में चर्चा है कॉंस्ट्यूशन के do a proportional representation by means of single transferable vote proportional representation का practical implication यह है कि जिस party को जितने vote मिलेंगे जिस party के candidate को जितने vote मिलेंगे election के टायम पे उसके basis पर उसका election होगा तो जिस party का जितना विधान सभा में इसकी जितने members हैं उसके proportion में ही उसको elect कर सकते हैं वो या अगर वो किछी से उनका गड़बंधन हो जाता है या कुछ हो जाता है तो उसे साप पर बनता है सम्विधान के 96-84 में संसत की सदसिता के लिए अरहताय निर्धारित की गई है राज्य सभा की सदसिता के लिए किसी व्यक्ति के पास जो योग्यताएं होनी चाहिए उनमें उसे भारत का नागरिक होना चाहिए उसकी आयू कम से कम 30 वर्ष होनी चाहिए और उसके पास ऐसी अन अरहताएं होनी चाहिए जो संसत द्वारा बनाई गई विधी के अधीन हो इसके साथ ही समविधान के अनुचेद 102 में राज्य सभा के सदस्यों के लिए कुछ नरहताएं भी नरधारत की गई हैं जैसे वो दिवालिया या पागल खोशित हो भारत या राज्य सरकार के अधीन किसी लाफ के पदपर हो उसने स्वेच्छा से विधीशी नागरिक्ता ले ली हो समविधान के अनुचेद 83-1 के तहट राज्य सभा एक स्थाई निकाय है और उसका विक्टन नहीं किया जा सकता इसके सदस्यों का चुनाव 6 साल के लिए होता है लिकन एक तिहाई सदस्य प्रतेग दूसरे साल की समाप्ती पर सेवा निव्रित हो जाते हैं हर दो साल में कैसे होगा तो उस सुख़ तो थोड़ा सा एक तरह से ड्रोलाट से रिसाइड किया गया कि जो लोग इलेक्ट हुए हैं पहली बार उसमें वं थरड कौन दो साल चलेंगे कौन चार साल चलेंगे कौन 6 साल चलेंगे तो उसके बाद से फिर पहले राउंड के बाद से तो जनका भी जब 6 साल का टर्म खतम होने वाला है वो उनकी जगाए दूसरे चुने जाते हैं जहां तक राज्यसभा में सीटों की संख्या की बात है तो सम्विधान की चौथी अनुसूची में राज्यसभा में राजियों और संग राज्यक्षित्रों को स्थानों की आवंटन का प्राधान है इसके तहित स्थानों का आवंटन प्रतिक राज्य की आबादी के आधार पर किया जाता है यानि राज्य सभा में किस राज्य से कितने सांसदों के ये उस राज्य की जनसंख्या के हसाब से तै होता है इस आधार पर अंडमान निकुबार द्वीब समुहूं, चंडिगड, दादरा और नागर हवेली, दमन और दीव और लक्षदीब जैसे कुछ संग राज्य क्षेत्रों की आबादी इतनी कम है कि राज्य सभा में उनका कोई प्रतिनिधी नहीं है राज्यों के पुनरगठन और नए राज्यों के गठन के बाद राज्यों और संग राज्य क्षेत्रों को आवंटित राज्य सभा में निर्वाचित स्थानों की संख्या साल 1952 से लेकर अब तक समय समय पर बदलती रही है राज्य सभा का सदस्य चुने जाने के लिए उम्मीदवार को नियूंतम मान्य वोट मिलने चाहिए और वोटों की गिनिती सीटों की संख्या पर निर्भर करती है राज्य सभा में सदस्यों का चुनाव राज्य विधान सभा के निर्वाचित सदस्यों द्वारा किया जाता है जिसमें विधान परिशत के सदस्य वोट नहीं डाल सकते नामंकन दाखिल करने के लिए नियुनतम 10 सदस्यों की सहमती जरूरी होती है सदस्यों का चुनाव एकल हस्तांतरणिय मत के द्वारा निर्धारित कानून से होता है इसके अनुसर राजे की कुल विधान सभा सीटों को राजय सभा की सदस्य संख्या में एक जोड कर उसे विभाजित किया जाता है और फिर उसमें एक जोड दिया जाता है इसे इस तरह से समझा जा सकता है मान लीजिए महराष्ट्र विधान सभा में कुल 288 विधायक है और वहाँ साथ राज्य सभा सीट के लिए चुनाव होने है तो साथ में से एक जोडने पर ये संख्या आठ हो जाती है अब कुल सदस्य 288 है तो से आठ से विभाजित करने पर 36 आता है पिर इसमें एक जोडने पर ये संख्या 37 हो जाती है यानि महराष्ट्र से राज्य सभा सांसत बनने के लिए उम्मीद्वार को 37 प्राथमिक वोटों की जरूरत होगी सिंगल ट्रांसफरेबल वोट सिंगल ट्रांसफरेबल वोट हुआ माने कि हर एक विधान सभा के सदस्य को एक ही वोट है लेकिन वोट ट्रांसफरेबल है ट्रांसफरेबल यह है कि जो बैलेट पेपर बनाया जाता है उसमें सभी जो candidate contest कर रहे हैं, उनके नाम रखे जाते हैं, लेकिन उसमें एक column होता है preference का, तो जो भी सुदस्य है, उसको दिखना पड़ता है, हमारी पहली preference क्या है, दूसरी क्या है, तीसरी क्या है, I mean depending on जतने भी candidate है, लेकिन ये कोई जरूरी नहीं है, वो चाहे तो सिर्फ एक लिख के छोड़ दे, लेकिन कम से कम पहली preference तो उसको अपनी लिखनी ही पड़ेगी, उसके अलावा चाहे तो दो, तीन, चार, पांच लिखे, चाहे एक, दो, तीन, लिखे, जो भी उसको लिखना है, लिख दे इसके अलावा वोट डालने वाले विधायकों की प्रात्मिक्ता का भी महत्व है, इसका मतलब है कि मतदान के दारान, हर विधायक से ये पूछा जाता है, कि उसकी पहली, दूसरी और तीसरी पसंद का उमीदवार कौन है, विधायक, वरियता के अनुसार अपना वोट देत इसके बाद यदि सदस्यों के लिए वोटिंग होती है तो सबसे कम वोट मिलने वाले उमीदवार के वोटों को दूसरी वरियता के अनुसार अन्ने उमीदवारों को ट्रांसफर कर दिया ज tätä है, यह सिलसला तब तक चलता है, जब तक उमीदवार विजह नहीं हो जाए én, इ समानुपातिक प्रतनिजित्ट का जो तीसरा स्वरूप है उसको हम भारत में देखते हैं जैसा मैंने कहा और वैसे तो ये एक एकल संक्रमणी मत प्रणाली के तहत ही आता है लेकिन थोड़ा सा बदलारूप हर राज्य को राज्य सभा में सीटों का कोटा दिया गया है दिया क्या गया है जन संख्या के आधार पर हर राज्य को राज्य सभा की कुछ सीटों का कोटा ये वाला कोटा अलग है वो मत के कोटों से जिसकी मैं चर्चा कर चुका हूँ उसे हम अलग से समझेंगे यहाँ पर हर राज्य का एक एक कोटा है राज्यों की विधान सभा के सदस्यों द्वारा इन सीटों के लिए चुनाओ किया जाता है उधारन के लिए राजस्थान या हर्याना ले लिजए हर्याना में 90 विधान सभा सीटे हैं ये विधान सभा के और विधान सभा की 90 सीटे हैं और कोटे के तहट उसे पाँच राज्यसभा की सीटें मिली हैं कितनी मिली हैं पाँच राज्यसभा की कितनी सीटें पाँच इन पाँच सदस्यों का चिनाव कौन करता है केवल और केवल विधान सभा हर्याना के सदस्य करते हैं और कोई नहीं तो भर्याना विधान सभा में कितने सदस्य हैं नबे अर्थात ये नबे लोग उन पांच राज्य सभा के सदस्यों का चैन करेंगे जिन्हें राज्य सभा में बेजा जाना है यहां एक चीज और ख्याल रखें ये पांचों सदस्यों का चैनाओ एक साथ नहीं होता जैसा कि लोग सभा में होता है एक साथ पूरे सदन का चैनाओ होता है या तो पांच वर्ष के कारकाल के पूर्ण होने पर और या मध्यावधी चुनाओं के श्थिति में पूरे लोकसभा के चुनाओं एक साथ होता है और कभी-कभी ओप चुनाओं एक, दो, चार सीटों के लिए होते हैं जो किसी कारण से खाली हो जाते हैं वो अलग बात है पर वैसे दिखा जाए तो लोकसभा के चुनाओं पूरे एक साथ होते हैं सभी 540 सीटों के पर राज्यसभा में ऐसा नहीं होता राज्यसभा में 238 सीटों का एक तिहाई सीट हर दो वर्ष बाद रिक्त होता है हर दो वर्ष बाद रिक्त होता है एक तिहाई सीट मतलब यदि हम दो सो चालिस सीट माने तो दो सो चालिस का एक तिहाई कितना हुआ असी सीट असी सीटें हर दूसरे वर्ष खाली होती है अब ये असी सीट जो है वो कहां की है राज्य सभा के लिए तो केवल राज्यों से आते हैं हर राज्य का कोटा है राज्य का कोटा कैसे निर्धारित होता ये बाद में बताएंगे पर हर राज्य को का कुछ कोटा है जैसे मैंने बताया हर्याना का पांच ये असी में से पांचों सीटें एक साथ खाली नहीं हुई हर्याना की दो वर्ष बाद जो सीट खाली हुई इसमें पांच में से दो खाली हुई उसके अगले दो वर्ष बाद पांच में से खाली हुई उसके अगले वर्जबाद अगले दो वर्जबाद पांच में से फिर दो खाली उस प्रकार पांच सीटें रोटेशन में खाली होती है एक साथ नहीं होती तो दो सीटें खाली हुई वेकेंट है च्छतीस गड़ की भी यदि बात लें तो च्छतीस गड़ का भी एक नरधारि को उटा है राज्य सभाग तदस्यों का यहां कि जन संख्या के अधार पर यहां कि तीन सीट मानें तो जरूरी नहीं कि एक सीट दो वर्ष बाद और फिर एक सीट फिर दो वर्ष बाद इसके माइने क्या हुए यदि दो हजार बाइस में एक सीट भरी गई वो एक तिहाई सीटें जो खाली हुई थी उसमें तो ये दो हजार बाइस वाली सीट एक बटा तीन, एक बटा तीन, एक बटा तीन करके क छे वर्ष बात पुनह वह सीट खाली होती है अर्थात राज्य सभा का एक सदस्य चैन के जाने के बाद चैनित होने के बाद छे साल के लिए राज्य सभा का सदस्य होता है कितने वर्ष के लिए छे वर्षों के लिए जबकि लोग सभा का सदस्य पांच वर्षों के लिए उस चुनाओ होते हैं और पूरी सभा के होते हैं एक साथ राजसभा में एक तिहाई खाली होती है उसके बाद फिर एक तिहाई सीट दो वर्ष बाद फिर एक तिहाई सीट दो वर्ष बाद इसका मतलब राजसभा में कभी भी एक साथ चुनाओ नहीं होते इसका मतलब राजसभा कभी भी एक साथ खाली नहीं होती एक तिहाई सीट खाली होती ये लगवक असी सीटें खाली होंगे फिर इसके दो वज़ बाद फिर असी सीटें फिर दो वज़ बाद फिर असी सीटें तो इसलिए कहते हैं राज्य सभा जो है कभी भंग नहीं होती इस्थाई रहती है उसके एक तिहाई सदस्द से बदलते रहते हैं लेकिन दो तिहाई बने रहते हैं उन दो तिहाई में एक तिहाई दो वर्ष का कारकाल पूरा कर चुके होते हैं बचे दो तिहाई फिर दो वर्ष का कारकाल चार वर्ष का पूरा कर चुके होते हैं आदी आदी खैर इसके बारे में हम विधाईका में और विफ्तार से समझेंगे पर यहां इतना जानना आपको जरूरी था कि राज्य सभा के चुनाओं में ये वाली पद्धती अपनाई जाती है और राज्य को कोटा मिला हुआ है राज्यों की विधान सभा के सदस्यों द्वारा ही राज्य सभा के लिए सदस्यों का चुनाओं किया जाता है बिल्कुल स्पष्ट हो गया इसमें रज के केवल विधायक जो होते हैं वो मतदान करते हैं मतदाता चुनाओं में खड़े होते हैं या चुनाओं में खड़े होने वाले उम्मीदवारों कि सूची देखते हैं जो मतदाता है वो मतदाता उने उस राज्य की विधान सभा के सदत से ये बात साफ रखें मैं राज्य सभा के चिनाव की बात कर रहा हूँ जहां पर और केवल वहीं पर समान उपातिक या ये वाली चिनावी पध्धती अपना ही गई है तो मत दाता जो वहाँ के राज का विधान सभा का सदत है वो सभी प्रत्याशियों को अपनी पसंद के अनुसार एक वरीता करम देता है एक वरीता करम में मत देता है पहली पसंद दूसरी पसंद तीसरी पसंद चौती पसंद ऐसा करते हुए वो जितनी पसंद देना चाहे द पहली पसंद, first priority, first preference, ऐसा वहां के सभी बिधान सभा के सदस्त करेंगे, जीतने के लिए प्रत्याशी को एक कोटा लेने की जरुत होती है, मैंने बताया था, और यदि कोटे से ज्यादा मत मिल गए, तो वो अतरिक्त मत दूसरे को ट्रांसफर हो जाता है, ऐसा मैंने बताया तो वो कोटा क्या है, कोटे को कैसे प्राप्त करेगा, या कोटा है क्या, कोटा मतलब कुल मतदान जितने वोट हुए, जितने वोट डाले गए, बता कुल उम्मीदवार, विजय उम्मीदवार, कुल मतदान, बता कुल विजय उम्मीदवार, धन एक, और इस पूरे को ब्र ब्रैकेट में करके फिर धन एक तो इत्वकार हम देखते हैं कि कुल मतदानों की संख्या मैंने शुरू में बताया था कि इस चनाओं की एक दिक्कत ये है कि इसमें हमें तुरंत मालूम करना चाहिए सबसे पहले कि कुल कितने मत पड़े तो कुल कितने मत पड़े उनकी संख् कुल कितने विज़े उमीदवार होंगे धन एक और फिर पूरे को ब्रैकेट में एक खुदारण के लिए यदि राजस्थान के हम बात करें तो राजस्थान के दो सो विधायकों को चार राजसभा सदसे चुनने होते हैं उस वर्ष कल्पना करिये 2022 में 200 विधायकों को राजसभा के लिए चार सदस सच चुनने हैं वैसे राजस्थान को आठ सीटे मिली हैं आठ राजसभा की सीटें हैं लेकिन इस साल चार सीटों में वेकेंसी हो तो चार चुन्ने हैं तो विजय उम्मीद्वार को कितने वोट चाहिए होंगे अर्था विजय होने के लिए कितना कोटा निर्धारित किया है तो कोटा अब कैसे बनेगा यदि 200 विधान सभा के सदत है और इस चार उम्मीद्वार चुन्ने हैं तो 200 बटा 4 प्लस एक और फिर प्लस एक is equal to 200 बटा 5 प्लस एक is equal to 40 प्लस एक बराबर 41 ये राजस्थान के कलपना के अधार पे 200 मत दाता हैं विधान सभा सदत हैं और 4 सीटे हैं उसको लेकर ये गुड़ा किया गया तो ऐसी सीटे में विजय होने के लिए 4 विजय होने के लिए 41 वोट चाहिए एक 40 वोट का कोटा पहली पसंद के रूप में जो पालेगा वो विजय घोशित जितने लोग पालेंगे अधिक्तम 4 लोग विजय घोशित होंगे और 4 से ज्यादा लोग पानी सकते अब यहां पर कुछ और आपको समझने के जुरत है कोटा 41 का पूरा करने पर विजय घोशित होगा जब बदगरना होती है तो उम्मीदवार को प्राप्त प्रथम वरीता के अधार पे वोट गिना जाता है पहली वरीता में इस उम्मीदवार को कितने वोट मिले और जिस उ यदि प्रत्याशियों की वांशित संख्या वोटों का कोटा नहीं पापाती तब क्या होगा कलपना करी 41 नहीं मिला किसी को भी तब क्या होगा पुना मत गणना होगी लेकिन मत गणना होगी मत दान नहीं होगा लोक सभा में ऐसी एक सित्याती जब मतदान होता है पुनर मतदान यहाँ पे मतदान नहीं होता मतगणना होती है ऐसे प्रत्याशी को मत गणना से निकाल दिया जाता है जिसे प्रत्थम वरीता वाले सबसे कम भोट मिलें बहुत जरूरी पॉइंट है सबसे कम प्रत्थम वरीता पाने वाले उम्मीदवार का नाम हटा दिया जाता है उस सूची से और उसके जो मत हैं उसको स्थानांतरित किया जाता है मत हस्तांतरन किया जाता है उसके वोटों को अन्य प्रत्याशियों में बाट दिया जाता है और कैसे बाटा जाता है ऐसा नहीं कि चार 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 बराब उसका माट दिया ऐसा नहीं होता है ऐसा करने में प्रत्येक मत पत्र पर जो द्विती वरीता प्राप्त है उसको वो मत दे दिया जाता है समझ करेंगे जो जुती वरीता प्राप्त केंडिडेट है उसको वह अलंमत चला जाएगा तो ऐसा करने में प्रत्यक मत पर अंकित जुती वरीता प्राप्त वाले प्रत्याशी को यह मत स्थान अनतरित और इस प्रक्रिया को तब तक जारी रखते हैं ये स्थानान्तरण की प्रक्रिया को जब तक की कोटे वाली संख्या कोई कैंडिडेट प्राप्त ना कर ले जैसे किसी कैंडिडेट ने 41 की संख्या प्राप्त की वो विज़ाई घोशत तो ये कोटा अर्थात वांचित संख्या वांचित संख्या ने 41 और कब तक चलेगी ये प्रक्रिया जब तक कि चार कैंडिडेट्स 41, 41, 41 ना पालें तब तक वो ट्रांसफर होते रहेंगे वोल्ट पहली बार पहले 41 के लिए का कोटा पाने के लिए दूसरे बार 41 का कोटा आदि आदि लेकिन मतदान एक ही बार होगा मतदान एक ही बार होगा तो इस प्रक्रिया को ट्रांसफर करने की प्रक्रिया को तब तक जारी रखा जाता है जब तक वांचित संख्या अर्था चार पोस्ट जो हैं खाली हैं चार के बराबर पत्याशियों को विजय घोशित नहीं किया जाता ये कहलाता है सम्क तमानुपातिक इसलिए अब आप समझ सूंगे ये जटिलता है इसमें कॉम्प्लेक्सिटी है निश्चित मत या कोटा कैसे निश्चित मत का अभी प्राय है मतों की वो संख्या कोटे का मीनिंग क्या है कोटे का आर्थ है मतों की वो संख्या जो उमीदवारों को विजय घोशित करने के लिए आवश्यक है जैसे उपर के उदारण में मैंने बताया था 41 की वो संख्या वो magic अंक 41 केवल राजस्थान के लिए एक तालिस ऐसा नहीं पूरे देश के अलग-अलग विधान सभाओं में अलग-अलग विधान सभाओं से राजस्था को भेजे वाँ एक तालिस है ना एक तालिस केवल राजस्थान के लिए ये संख्या हर जगा अलग-अलग होगी क्योंकि विधान सभाओं के सदस्यों के संख्या अलग होगी जो पोस्ट खाली हैं सीटें खाली हैं उनके संख्या अलग होगी तो आप ये formula के बल पर अलग-अलग राजियों की अलग-अलग राज्य सभा के कोटे की संख्या पता लगा सकते हैं तो हम ये समझ गए कि कोटे कार्थ है मतों की वह निश्चित संख्या जो उम्मीदवारों को निर्वाचित घोशित करने के लिए आवश्यक है अर्थातिस प्रणाली में उम्मीदवार को विजई जीतने के लिए केवल सामान्य बहुमत नहीं चाहिए जैसा फर्स पास्ट पोस्ट में होता है कि बहुमत मिला सबसे ज्यादा मत मिले तो विजई हुए नहीं ये शर्तें पूरी होनी चाहिए सबसे ज़्यादा मत पहली पसंद के मिले हूँ फिर मत दूसरी शर्त है पहली पसंद के मत सबसे ज़्यादा उसके बाद पहली पसंद के मत को पाने का जो कोटा निर्धारित हुआ है इस फार्मूले के तहत उस कोटे को छूने और तब जाकर वो विज़ई घोशित होता है इसका मतलब यह हुआ कि इस प्रणाली में उमीदवार को केवल बहुमत ही नहीं चाहिए होता है बलकि विज़ई होने के लिए ये भी आवश्यक है कि वो नियूनितम जो कोटा है उस संख्या को पाए तो डबल दो शर्ते हैं इसमें विज़ई होने की पहले निश्चित संख्या जो थी वो टॉमस एयर के अनुसार कुछ अलग फॉर्मूले से थी जिनका मैंने पहले जिक्र किया है टॉमस एयर तो उनकी क्या पध्धति थी टॉमस एयर ने क्या फॉर्मूले निकाला था जिसक क्या था कुल डाले गये मतों की संख्या यह पहली वाली स्थिति में भी लागू थी उसके बाद बटे निर्वाचित होने वाले प्रतिनिदियों की संख्या वह बात जी वैसे है है अ बस इतने में जो निकल जाय वही कोटा लेकिन बाद में क्या जोड़ा गया अर्था एक लाग पचास हजार फोट पड़े और वहाँ पांच प्रतिनिदियों को चुना जाना है तो कोटा कैसे निकलेगा एक लाग पचास जार बटे पांच अर्था तीस हजार याने तीस हजार मत मिलने वाला मत पाने वाला उम्मीदवार विजए बड़ा सिंपल फांमूला ये नियो नितम कोटा हो गया